हाँ जी दोस्तों, तो कैसे ही आप सब, उम्मीद करता हूँ कि भाई आप सब बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होंगे। तो इस वीडियो के अंदर हम लोग कवर करने वाले DER vs YOR के बीच में जो टी ट्वेंटी ब्लास्ट का मैच खेला जाएगा, इसको डिटेल में कवर करेंगे। तो वीडियो कंप्लीट देखना। और एक चीज़ आपको वीडियो के स्टार्टिंग में और बता दूँ, इस वीडियो के अंदर मैंने आपके लिए फ्री देखो भैया दो सौ रुपीज़ का गिव अवे रखा है, ठीक है। आप लोग फ्री में दो सौ रुपीज़ विन कर सकते हो। सिर्फ आपको दो छोटे से काम करने हैं। सबसे पहले तो एक प्यारा सा comment आपको वीडियो के comment सेक्शन के अंदर करना है, ठीक है। जिसका comment मुझे पसंद आएगा भाई उसको विनर अनाउंस कर दिया जाएगा। और दूसरी चीज़, इसी वीडियो के अंदर मैं आपके सिर्फ एक क्वेश्चन आपके पूछूंगा, यानी कि सिर्फ एक क्वेश्चन का आपको जवाब देना है comment सेक्शन के अंदर, ठीक है। अगर आपने, अगर आपका comment मुझे पसंद आता है और अगर आपका जो जवाब रहेगा क्वेश्चन का वो अगर आपका बिल्कुल सही रहेगा तो भाई आप लोग दो सौ रुपीज़ फ्री में यहाँ पे विन कर सकते हो। और जो भी विनर रहेगा ना भाई उसकी अनाउंसमेंट मैं करूँगा हमारे Telegram Channel पर। तो सबसे पहले तो आप लोग Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिए। नीचे जाइए, वीडियो के comment सेक्शन में ही आपको लिंक मिल जाएगा, सबसे ऊपर पिंड comment है, वहाँ पर लिंक ज्वाइन कर लेना, या फिर इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन से भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पे भी आपको लिंक मिल जाएगा। फिर से बता दूं, एक प्यारा सा comment कर दीजिए वीडियो के comment सेक्शन में। और देखो आपको अलग अलग comment नहीं करने हैं, जिस comment जो आप comment करोगे ना उसी के अंदर आपका आंसर भी होना चाहिए क्वेश्चन का। तो वीडियो के अंदर कहीं पे भी आपको एक क्वेश्चन आएगा भाई स्क्रीन के ऊपर, उसका आपको सिंपली जवाब देना है comment सेक्शन के अंदर, और एक प्यारा सा comment होना चाहिए। बस आपको दो छोटे से काम करने हैं और आप लोग फ्री में यहाँ पे दो सौ रुपीज़ विन कर पाओगे, ठीक है। और यहाँ पे कवर करेंगे दोनों टीम्स के बीच में जो मैच खेला जाएगा, डिटेल में कवर करेंगे, कॉमन पिक्स देखेंगे, डिफरेंशियल पिक्स देखेंगे, और अपनी टीम में कौन से प्लेयर्स को पिक करना है कैप्टन और वाइस कैप्टन की। देखो कॉमन पिक्स क्या रहेगी और डिफरेंशियल पिक्स क्या रहेगी, सब कुछ डिटेल में कवर करेंगे। तो वीडियो कंप्लीट वॉच करना, कहीं पे भी आपको स्किप नहीं करना है। चैनल पर नहीं हो तो भाई सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हर मैच की वीडियो के अंदर आपको फ्री गिव अवे यहाँ पे मिलने वाला है। तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन, ऑन कर लीजिए, जैसे ही वीडियो अपलोड होगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा और सबसे पहले आप लोग हमारी वीडियो वॉच कर पाओगे। अगर वीडियो पसंद आए तो भाई वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, आप लोगों का प्यार और समर्थन मिलता रहता है तो फिर काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। फिर से बता दूँ, एक प्यारा सा comment कर देना और जो क्वेश्चन आपको स्क्रीन के ऊपर आएगा भैया वीडियो में कहीं पर भी आ सकता है, उसका सिंपली आपको आंसर देना comment सेक्शन के अंदर। अगर आपका comment मुझे पसंद आए और अगर आपका आंसर बिल्कुल सही होगा तो डेफिनेटली आप लोग फ्री में दो सौ रुपीज़ यहाँ पे विन कर जाओगे। तो वीडियो कंप्लीट देखना और टेलीग्राम को भी आपको ज़रूर से ज्वाइन कर लेना है। अब यहाँ पे देखो मैच की बात करते हो, सबसे पहले हम लोग कॉमन पिक्स देखेंगे। सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन में आएंगे तो टॉम कोहलर कैडमोरे को मैंने पिक करा। बैटिंग सेक्शन में आएंगे तो शान मसूद है, एडम लिथ है, यहाँ पे दोनों के साथ में मैं जाऊँगा, यहाँ पे मेडिसन के साथ में जा सकता हूँ। उसके बाद में ऑलराउंडर सेक्शन से जॉर्डन थॉम्सन और मैक्रेनन को यहाँ पे टीम में रख लिया। बॉलिंग सेक्शन के अंदर आओगे तो भाई स्क्रीम शो है, हिडन कैर है, दोनों की टीम में रखूँ। अब देखो यहाँ पे आपको मैं एक चीज़ बताऊँ, जो ये बंदा आपको दिख रहा है जे शट, ठीक है, इसका जो लास्ट मैच के स्टैट्स है, यानी कि जो कल के मैच में इन्होंने किया था ना भाई, तीन से चार विकेट इन्होंने कल के मैच में निकाले थे, और इसके जो स्टैट्स थे वो मैंने स्पेशली आपको टेलीग्राम पे आफ्टर टॉस मैंने प्रोवाइड करवाए थे, ठीक है। इसी वजह से करवाए थे ताकि आपको कन्फ्यूजन और एक नया प्लेयर है ताकि आपको पता लग जाए, आपको आइडिया आ जाए स्टैट्स देखने के बाद में कि कैसा प्लेयर है। डेफिनेटली बंदे ने बहुत बढ़िया परफॉर्म किया था और जो टीम मैंने आपको टेलीग्राम पे दी थी उसके अंदर मैंने आपको फाइनली टीम के अंदर भी ये प्रोवाइड करवा रखा था, ठीक है। नीचे आओगे तो यहाँ पे देखो कॉर्नर्स के ऑप्शन है, चार ओवर की कंप्लीट बॉलिंग कर सकते हैं। मार्क वाट चार ओवर की बॉलिंग करेंगे। डोमिनिक बैस से चार ओवर की उम्मीदें मत रखना। उसके बाद में देखो बाकी कोई नीचे वाले प्लेयर्स मुझे खेलते हुए नहीं दिखते। अभी स्क्रीन के ऊपर अगर आप लोग देखोगे तो यहाँ पे देखो आठ प्लेयर की अपनी टीम क्रिएट होती है। मतलब ये जो आठ प्लेयर आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहे हैं, ये भाई बिल्कुल कॉमन पिक्स है जो लगभग आपको हर बंदे की टीम में देखने को मिल जाएंगे। अब इसके अलावा जो बचते हैं ना तीन ऑप्शंस, यानी कि जो तीन प्लेयर की ऑप्शन बनती है वो आपका काम बना सकती है। अब वो रहेगी आपके लिए डिफरेंशियल पिक्स। अभी भी आप देखो कॉमन पिक्स के साथ में जा सकते हो, डेफिनेटली कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मैं जो मेनली फोकस करूंगा वो मैं करूंगा डिफरेंशियल पिक पे। यहाँ पे देखो गेस्ट की अगर बात करें तो ये आपको थर्ड या फोर्थ डाउन पे बैटिंग करके देंगे। अगर मैं डी आर यानी कि डर्बी शायरे की टीम की बात करूँ, डेफिनेटली बंदे की परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया रही है और डर्बी शायरे की अगर एक दो विकेट जल्दी गिर जाएंगे ना तो डेफिनेटली ये बंदा आपके लिए बहुत बढ़िया परफॉर्म कर सकता है। एज ए डिफरेंशियल आप लोग अपनी टीम में डेफिनेटली ले सकते हो। नीचे कोई सेफ ऑप्शन नहीं है, बैटिंग सेक्शन में आओ सीधा। देखो अब हैरी ब्रुक का मैंने कल के मैच की वीडियो के अंदर बोला था कि भाई डिफरेंशियल पिक में ट्राई कर लेना, हालांकि बंदे ने परफॉर्म नहीं किया, कोई दिक्कत नहीं भाई, एक अलग चीज़ें नहीं कर पाया, लेकिन यार देखो प्लेयर टैलेंटेड है भाई, क्योंकि देखो 85% सिलेक्शन वाला प्लेयर अगर आपने पिक कर रखा है और उसके तीन सौ चौहत्तर पॉइंट है, 57 हैरी ब्रुक है, फिर भी भैया तीन सौ इक्यावन पॉइंट है, तो बंदा पीछे कहीं पे भी नहीं है। बट वो एक अलग चीज़ है, कल के मैच में ये परफॉर्म नहीं कर पाया, बट हर मैच में देखो कोई भी प्लेयर जो रहेगा वो परफॉर्म नहीं कर सकता, एक दो मैचेस फ्लॉप ज़रूर जाते हैं, लेकिन हैरी ब्रुक में एक बार फिर से आपको सजेस्ट करूँगा भाई ज़रूर से अपनी टीम में डिफरेंशियल पिक में ट्राई कर लेना। थर्ड या फोर्थ डाउन पे ये आपको बैटिंग करके ज़रूर देगा और डेफिनेटली बहुत तगड़ी हिटिंग कर सकता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो फिन एलन लास्ट मैच की अगर आपको इनिंग याद हो भाई बहुत ही बढ़िया खेल के गया था, और मैंने वीडियो के अंदर भी आपको बोला था कि भाई फिन एलन को आप लोग ज़रूर से अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। अब इनका कल के मैच का अगर मैं आपको सिलेक्शन बताऊंगा ना तो वो भी भाई काफ़ी कम था, आप लोग खुद से भी देख सकते हो। ओपन करने आएगा वाई ओ आर यानी कि यॉर्क शायरे की टीम की साइड से डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो, लेकिन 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 जो सबसे मेन चीज़ है वो यहाँ पे देखो ए हग्स। अब इसकी अगर मैं बात करूँ तो बैटिंग ऑर्डर देखो इसका फिफ्थ या सिक्स्थ डाउन था अगर मैं लास्ट मैच की बात करूँ, ठीक है, इनको ऊपर भी प्रमोट किया जा सकता है, ठीक है, बैटिंग सेक्शन के प्लेयर है डेफिनेटली ऊपर भी बैटिंग करने आ सकते हैं, लेकिन लास्ट मैच की बेस पे अगर मैं आपको बताऊँ तो ये लास्ट मैच फिफ्थ या सिक्स्थ डाउन बैटिंग करने आए थे, लेकिन जो दूसरी चीज़ थी ना भाई वो थी इन्होंने चार ओवर की बॉलिंग कंप्लीट करी थी और इन्होंने एक विकेट भी निकाला था, तो ये बंदा आपको दोनों तरीके से परफॉर्म करके दे सकता है। बाई चांस इस मैच में अगर इसको ऊपर प्रमोट करती इनकी टीम तो डेफिनेटली यार ये रन्स भी मार सकता है, क्यों नहीं मार सकता। दूसरी चीज़ बॉलिंग अगर चार ओवर भी नहीं भी करेगा ना तो भाई तीन दो तीन ओवर तो कन्फर्म है ये बंदा ज़रूर डालेगा। और अगर मान लीजिए दो तीन ओवर के अंदर भाई इसने दो विकेट भी निकाल लिए और एंड में आके यानी कि बिल्कुल डेथ में आके भैया ये बीस पच्चीस तीस रन की अगर इनिंग भी खेल के चला गया तो भाई कैप्टनसी की भी बहुत बढ़िया चॉइस है। तो इतना हल्के भी मत लेके चलना, तो ए, ए हग्स को आप लोग डेफिनेटली ज़रूर अपनी टीम में एज ए डिफरेंशियल ट्राई कर सकते हो। और जो लास्ट मैच डर्बी शायरी की टीम ने खेला था ना उस मैच में मेरी टीम में ये बंदा था भी, आपको मैं बता दूँ, ठीक है। बट जो बंदे रेगुलर मेरे साथ में जुड़े भाई उनको पता होगा, तो भाई डिफरेंशियल पिक में ट्राई कर सकते हो आप लोग, डेफिनेटली कोई दिक्कत नहीं। बाकी जो नीचे वाले प्लेयर है ये आपको खेलते हुए नहीं दिखेंगे। ऑलराउंडर सेक्शन में आपको देखो शादाब खान लास्ट मैच में परफॉर्म नहीं कर पाए थे। एल डुप्लोई की बात करो तो थर्ड डाउन इनका बैटिंग ऑर्डर रहेगा। रीस आपको ओपनिंग करते हुए दिखेंगे, बट देखो रीस का यहाँ पे बॉलिंग से ज़्यादा उम्मीदें मत रखना, आपको मैं जेनुअनली बता दूँ।
अब अगर आप लोग सिलेक्शन देखोगे तो भाई इस बंदे का काफ़ी कम सिलेक्शन है, केवल चौदह परसेंट सिलेक्शन है। बिकॉज़ ये बंदा ओपन भी करना है तो यार ऐसा तो नहीं हो सकता कि परफॉर्म ना कर पाई, डेफिनेटली भाई परफॉर्म कर सकता है। लेकिन नॉर्मली बंदे क्या होता है कि जो बंदा लगातार परफॉर्म कर रहा है या फिर जिनका सिलेक्शन ज़्यादा है, फिर नॉर्मली जो बंदा जिसके साथ में जाता है ना भाई, जिनका सिलेक्शन ज़्यादा दिखता है, हर बंदा लगभग उसी प्लेयर को टीम में पिक करने की कोशिश करता है। लेकिन आप लोग एल रीस के साथ में डिफरेंशियल जा सकते हो। बट मैं आपको फिर से बता दूँ भाई, बॉलिंग में ज़्यादा उम्मीदें मत करना। देखो अब बॉलिंग सेक्शन से सीधा सीधा यहाँ पे शर्ट की ऑप्शन है तो मैं तो इसी को टीम में रखूँगा। आप लोग कॉर्नर्स को भी ले सकते हो, चार ओवर कंप्लीट कर देगा, मार्क वाट चार ओवर कंप्लीट कर देगा, ले सकते हो। बाकी नीचे वाले प्लेयर में से मैं किसी को ज़्यादा प्रेफर नहीं करूँगा। अब देखोगे नो प्लेयर की टीम है, ठीक है। लेकिन अभी भी मैं आपको बता दूँ, यहाँ से भैया देखो मैं अपनी टीम में हैरी ब्रुक को ज़रूर से पिक करूँगा। अब मेरी टीम में दस प्लेयर है, अब मैं फाइनल जो प्लेयर सेलेक्ट करूँगा ना वो मैं करूँगा टॉस होने के बाद। मैं यहाँ पे देखो फिन एलन के साथ में भी जा सकता हूँ, मैं यहाँ पे ए हक्स के साथ में भी जा सकता हूँ और यहाँ से मैं भैया शादाब खान को भी टीम में पिक कर सकता हूँ। अब जो फाइनली डिसीजन मैं लूँगा ना वो मैं लूँगा भाई टॉस होने के बाद। आपको एक एक प्लेयर का डेफिनेटली आपको श्योरिटी के साथ में मैंने बता दिया कौन कौन से प्लेयर सेफ रहेंगे। डिफरेंशियल पिक्स आपको बता दिए, ज़रूर से ट्राई करके देख लेना भाई, बहुत बढ़िया काम करके जा सकती है। सिलेक्शन छोड़ दो यार, सिलेक्शन के पीछे मत भागो, ठीक है। अब इस मैच में मान लीजिए अगर मेडिसन बढ़िया नहीं खेले या शान मसूद बढ़िया नहीं खेले और एल रीस ने मान लीजिए पचास प्लस पारी की खेल दी ना, तो अगले मैच में एल रीस का सिलेक्शन आपको ज़्यादा मिलेगा, शान मसूद या फिर मेडिसन का आपको कम मिलेगा। क्योंकि भाई साहब बंदे वो चीज़ें करते हैं, अगर एक मैच में किसी प्लेयर ने परफॉर्म किया है ना तो नेक्स्ट मैच आपको उस प्लेयर का सिलेक्शन सौ परसेंट श्योरिटी के साथ में आपको इंक्रीज होता हुआ दिखेगा, क्योंकि उसने लास्ट मैच में बढ़िया खेला। तो ये मेंटेलिटी आपको चेंज करनी पड़ेगी भाई, ठीक है। बाकी जो ग्यारह प्लेयर की फाइनल टीम या फिर फाइनली मैं किस प्लेयर का सिलेक्शन करूंगा वो आपको टॉस के बाद में पता लग जाएगा Telegram Channel पर, तो ज्वाइन करके रखना। लिंक नीचे वीडियो के comment सेक्शन में पिंड है सबसे ऊपर, वहाँ से ज्वाइन कर लेना Telegram Channel को। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी देखो कॉमन पिक्स तो भाई सबको पता है, एडम लेथ रहेंगे, उसके बाद में मसूद रहने वाले हैं। नीचे आओगे हिडन केयर बहुत बढ़िया ऑप्शन है, ऊपर बैटिंग कर सकते हैं। लास्ट मैच में वन डाउन बैटिंग करी थी, प्लस चार ओवर की बॉलिंग करके देंगे तो बहुत बढ़िया पिक रहेंगी कैप्टन और वाइस कैप्टन की, ठीक है। उसके बाद में देखो डिफरेंशियल में मैं एक बार फिर से रखना चाहूँगा यहाँ पे भैया हैरी ब्रुक को, ठीक है। ये बंदा तो मैं रखूँ ही रखूँगा, ठीक है। इसके अलावा अगर किसी को रखना होगा तो आपको टेलीग्राम पे टॉस के बाद अपडेट कर दूंगा, आप लोग ज्वाइन करके रखना। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट देखा होगा भाई, पसंद आए तो यार वीडियो को लाइक आपको ज़रूर करना है, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए। इसके आगे जिस भी मैच की वीडियो अपलोड होगी सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा और सबसे पहले आप लोग हमारी वीडियोज़ को वॉच कर पाओगे। मिलते हैं फिर अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग एक बढ़िया टीम कॉम्बिनेशन बनाओगे और इस मैच में आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।